नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में आज के वीडियो के माद्यम से हम USB Range Wi-Fi का ड्राइवर इस्टोल करना सिखेंगे हमने Google Chrome ओपन करेंगे सबसे पहले और यहां टाइप करेंगे Range 8.802.11N Driver इस नाम से यह 450 MB का ड्राइवर है मिटर रेंज का तो उसको सर्च करेंगे और सबसे पहला जो लिंक है उस लिंक को ओपन करेंगे उसके बाद निचे स्क्रॉल करेंगे यह देखे ड्राइवर दिखा रहा है यह जो Wi-Fi ड्राइवर उसकी फोटो है इस पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे जो लिंक दिया है उसके सबसे पहले क्लिंक करेंगे जैसे क्लिक करेंगे यह हमारी सामने एक अलग पेज ओपन होगा उसमें देखे यह ड्राइवर डाउनलोड रहा है ज्यादा समय नहीं लगेगगा इप्रॉक्स कुछ सेकेंड यह बता रहा है तो यह ड्राइवर हमारा विन्रार के अंदर है तो सबसे पहले हम विन्रार डाउंलोड कर लेते हैं Google में सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे विन्रार 64-bit हम देख लेते हैं हमारा PC कौन से बिट का है तो मिनिमाइज करके माई कम्पूटर पर राइट के लिए करेंगे प्रॉपर्टी इस पर क्लिक करेंगे और यह देखिए 64-bit ऑपरेरिंग सिस्टम हमने चेक कर लिया है 64-bit का ही है तो इसके अकोडिंग ही हम आगी वहां पर विन्रा 64-bit पर क्लिक करेंगे यह जो फर्स्ट लिंक आएगा इस पर क्लिक करेंगे और एक नया वेब पेज उपन होगा सेंटर के अंदर 64-bit विन्रार लिखावा है इंग्लीज उस पर क्लिक करेंगे जैसे क्लिक करेंगे यह डाउनलोड होना शुरू हो चुका है सबसे पहले विन्रार को इंस्टोल करेंगे उसके बाद हम जो मारा ड्राइवर उसको डाउनलोड हुआ है उसको इंस्टोल करेंगे तो विन्रार पर सीधा क्लिक करेंगे इंस्टोल पर क्लिक करेंगे ओकी करेंगे कैंसल करेंगे इसको अभी जो ड्राइवर हमारा डाउनल कई बार इसमें वक्त भी लग सकता है अगर इसमें वक्त लगता है तो हम इसको कैंसल करके विंडो के अंदर भी इसको ड्राइवर को इंस्टोल कर सकते हैं यह देखिए इसमें वक्त लग रहा है तो हम इसको कैंसिल करेंगे विंडो के अंदर जाएंगे नीचे स्क्रोल करेंगे और यह देखिए सेटप लिखावा इस पर डबल किलिक करेंगे सेटप.exe पर यस करेंगे यस करने के बाद यह कुछ प्रोसेस होगी हमारा ड्राइवर इंस्टोल होना चुरू हो चुका है यह नेक्स्ट करेंगे यह देखिए फाइल कोपी हो रही है अगर आप हमारी चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें वीडियो के आंद तक बने रहें और कमेंट करें यह देखिए अमारा diagnostic software इंस्टोल हो चुका है यह देखिए यह हमारा complete software इंस्टोल हो चुका है PC को restart करेंगे एक बार और हमार ट्राइवर इंस्टोल हो चुका है थैंक यू फॉर वाचिंग अगर आप चैनल पे नहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू